लेकिन मेरे कान तब खड़े हो गई जब वही वैक्ति अगले दिन फिर एटियम में पहुंशता है और दोबारा से सो रुपे निकाल कर ले जाता है और यह सिलसला कई दिनों तक यूँ ही चलता रहा उसमें मुझे कुछ अजीव लगा लेकिन मेरी यह शंका निराधार साबित होई क्यूंकि वह आदमी तो एक फोजी था एक दिन मैंने हिम्मत करके उससे पूछी लिया खोजी साब मैं हर रोज देखता हूँ आप आते हो शाम को सो का नोट निकाले जाते हो यदि आप चाहो तो एक बार में ज्यादा पैसे भी निकाल सकते हो और आपका कई दिन का खर्चा चल सकता है लेकिन आप सो का नोट ही क्यों निकालते हो जवान मेरा जो यह अकाउंट है ना जब भी मैं इसमें से पैसे निकालता हूँ मेरी पत्नी के पास एक मैसिज जाता है क्योंकि कश्मीर का महौल तो आपको पता ही है और मोबाइल सर्विसिज और इंटरनेट तो यहां रोज ही बंद हो जाता है तो इसी बाहन मेरी पत्नी को मेरे घरवालों को पता चल जाता है कि मैं भी जिन्दा हूँ और मैं बिना किसी फिकर के अपने देश की रक्षा करता हूँ बस इसी लिए रोज सिर्फ सौर पे निकालता हूँ जजबातों को पिगला कर रगों में लोहा भरना परता है तब जाकर एक मा का लाल भारत मा का फोजी बनता है जैहिल जैहिल